प्रती उदासीन रवाईया अपनाय जाने को लेकर के कड़ी फटकार लगाई है जस्टिस मदन भी लोकूर की अगवाई में बेंच ने नीती आयोक की रिपोर्ट के संदर्व में कहा कि तमाम अधिकारी एक दूसरे पर जिम्मेदारी जालका खुद अपनी जिम्मेदारी से बचने में लगे हुए है सुप्रीम कोट ने ये भी कहा कि ग्राउंड वॉटर के संरक्षन के लिए कोई कदम नहीं उठाय जा रहे है केंद्रो दिली सरकार के पास इसके लिए कोई योजना भी नहीं है कोट ने कहा है कि सरकार पानी की खपत कम करने के लिए कदम नहीं उठा रही है आपको बता दे कि केंदर और दिली सरकार पर सुप्रीम कोट सक्त हो गई है और अस पूरे मामले पर अब सुप्रीम कोट ने नगर निगम को भी आड़े हाथ ले लिया है ग्राउंड वाटर की कमी पर सुप्रीम कोट ने ये नाराजगी जताई है और ये चिंता भी जाहिर की है केंदर और दिनली सरकार को सुप्रीम कोट ने पूरे मामले पर फटकार लगाई है